1997 में आई गोविंदा की ब्लॉक बस्टर फिल्म हीरो नंबर वन को हिंदी सिनेमा का मास्टर पीस कहा जाता है। तेविट धवन के नेडरेशन में बनने वाली ये फिल्म 26 साल बार भी कई लोगों की फेवरिट है। हाला कि अब गोविंदा के बाद हीरो नंबर वन का टाइटल टाइगर श्रॉफ को मिलने वाला है। ननपत की फ्लॉप ओपनिंग के बाद टाइगर वासू, भगनानी और जैकी भगनानी की एक्शन थ्रीलर फिल्म हीरो नंबर वन में नज़र आएंगे। खबरों के मा ने तो इस फिल्म में टाइगर की अपोजिट सारा अले खान को कास्ट किया गया है, वही सारा फिल्म के लिए राजी भी थी। हाला कि अने प्रोजेक्ट्स में बिज़ी होने के कारण सारा फिल्म को डेट नहीं दे पारे थी। इसके चलते उन्होंने फिल्म से हाथ पीछे खीच लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मिशन मंगल के डिरेक्टर जगन शक्ती ने हीरो नमबर वन में दिशा बातनी के होने की पूछ्टी करते हुए एक बातचीत में कहा कि दिशा सबसे फिट है और एक्शन के लिए बहतर है। सारा ली खान जाहिर तोर पर इस फिल्म का हिस्सा थी लेकिन दुर्भागे से डेट्स को लेकर बात नहीं बन सकी। बतादे चले कि सारा ली खान के बाहर निकलने के बाद मेकर्स ने दिशा बातनी को फिल्म में लेने का फैसला किया है। तरसल टाइगर श्रॉफ का नाम बी टाउन की फेमस जोडियों में गिना जाता है। तोनों की लव केमिस्ट्री फिल्म बागी टू के सेट पर शुरू हुई थी लेकिन लंबे समय की डेटिंग के बाद दोनों ने अलग होने का फैसला ले लिया था। ऐसे में ब्रेक अप के बाद टाइगर और दिशा पहली बार साथ में स्क्रीन शेयर करने वाले हैं। इस पिल्म में टाइगर के साथ हज़े देग बंद देपेका पादुकॉन और रनवीर सिंग मुख्य भूमिका निभाएंगे।